गीता अठारा के श्लोक नंबर बासट में भगवान स्वयम कह रहे हैं कि अर्जुन उस परमेश्वर की शरण में जा जिसकी कृपा से परम शांती वशास्वत इस्थान अर्थात सतलोक को प्राप्थ होगा वो परमेश्वर कौन है कहा है कैसा है जानने के लिए कृव्या अवश्य सुनिये जगत गुरू तत्व दर्शी संत रामपाल जी महराज के अमरित वचान परमात्मा ने आद पौन गंटा तक इसी एकी करन के उपर ज्ञान सुनाया रामा नंज की आँखों में आशू बजाए और खड़े होगे सो सो आशो वर्स के विक्ती हो रहे थे वर्द हो रहे थे खड़े हो करके और सिकंदर लोगी दिली के बाद से मुसल्मान की ऐसे कौली बरली अपने बाज़ों में सीने से लब लगा लिया और कहा बेटा मैं नीच आत्मा हूँ आज मेरी आँख खुल गी मैं इतना गंदा रह गया था इतना नीचता थी मेरे मैं मुसल्मानों से नफरत किया करता था आज के बाद मेरे हर्दे में कोई किसी परकार की भी कोई घर न आप जी के धर्म के परती विक्तियों के परती नहीं है और ना रहेगी पुनातमा और कहा तो वाँ विजली गर जानी थी थोड़े देर में पता लग जाना था कि मुसल्मान ने और एक हिंदू संत को मार दिया आग लग जानी थी सामपरदा एक दंगे हो जानी थी पर मातमा ने आग सी बुजा जी एक सेक्ट और उतर से शीकंदर लोज जी को इतना दड़ विश्वास हो गया कि यह तो अल्ला ही उतर कर आया हुआ है पुनातमा और इस परकार परमेश्वर ने अपनी समर्थता का परमान दिया पुनातमा और हम ने अब कबीर परमेश्वर जी ने बताया स्वामी रामान जी को के स्वामी जी आज के बाद आपका जीवन नहीं था और रामान जी इस जोतिस पर विश्वास बहुत करते थे उन्हीं का एक सिस ब्रामन था वो बहुत अच्छा जीवतिसी था उसको बलवाया उसने और कहा भी मेरी रेखाओं में क्योंकि उसने उनकी जनम पत्री बना रहा थी और जनम पत्री में बता रखा था कि आपकी 120 वरस की आईउ है लिख रख्या था उसमें 120 वरस तो बहुत हो जाते हैं इसलिए उसमें को विश्य चंता का विश्य नहीं था यह बनमें भी नहीं आवा थी को मराएगा तो मरें जागा 120 वरस तो बहुत हो जाते हैं तो तब उसने देखा कि वो 120 वरस ही पूरे हो चुके थे उसने जो थी नहीं कहा कि स्वामे जी आज आपकी आपका अंतिम सांस थे अंतिम दिन था यानि आज के बाद आपका जीवन नहीं था तब कभीर परमेश्वर जी ने कहा कि स्वामे जी आपकी इसी परकार यही प्राहरब था आपका कतल ही होना था सिकंदरलो जी के हाथों आपका यह सब कुछ होना था हो गया लेकिन आपकी आईउ समाप तो जानी थी और अब मेरी करपा से आपकी आईउ बढ़ गी है कहते है रामा नंजी लगबग डेड़ सो वरस तक जीवित रहे फिर परमेश्वर की करपा से पुना आत्मा हो यह मिट्टी का पूतला कोई नहीं सोचा यह कोई खाने पीरने से चल रहा है ना यह परमात्मा की करपा से चल रहा है उसकी रजा से चल रहा है ऐसे ऐसे परमान हमने देखे हैं एक विक्ती हमें मिला उसके साथ एक दोर उसके साथ थे वो कह रहे थे कि इसने पत्तिस वरस होगे कुछ नहीं खाया है पानी पानी ग्रहन करता है हमने कहा क्या दूद भी नहीं पीता कर नहीं तेरा गजब हो यह और कती स्वस्थ नजर आ रहा है साथ साल के से भी उपर उसकी आईयों लगबग होगी तो कहने का भाव यह है कि यह मिट्टी का पूतला मालिक ने बनाया है और उसी की किरपा से ही चल रहा है उसी का दिया हुआ अन आहर जो भी हम करते हैं उसी से सब करिया होती है लेकिन फिर भी पावर प्रमात्मा की विसीस काम इसके अंदर करती है पुनात्मा हम ध्यान नहीं देते क्योंकि हम प्रमात्मा की ग्यान से गढ़े दूर है हम इस सरीर में रोटी जो कुछ भी खाते हैं खाना खा लिया दूज पी लिया और भाई कच्चे फड़ खा लिये हम तह इस में डाल का निश्चन हो जाते है तो अंदर ये क्या करता है इसके अंदर क्या कुछ हो रहा है क्या ये आंत कर रही है क्या ये मिट्टी का पूतला कर रहा है ये मालक की पावर कर रही है सारा कुछ का प्रमात्मा की वो सकती काम कर रही है इस पूरे खाएवे अन को ये दोबारा से इतनी हीट देता है और उसको फिर से पचाता है नए सिरे से उसको मसलता है उसना से अलग अलग अन्स करता है बता एक फैक्टरी लागे देख लो जो ये सारे आइटम करके दिखा देता है एक भी नहीं कर सकती है तो हमने प्रमातमा को महतुद ज़्यादा देना चीए उससे हमारा ये था तो एक सो पचास साल तक लग लग वो रामानंजी जीवित रही तो हमने भगवान स्री किरसन जी को प्रमातमा इसलिए माना था कि उन्होंने राजा मौर दोज के पूत्र तामर दोज को आरे से दो फारड करवा के आरे से चरुआ दिया, एकरौत होता है आरी उसी बड़़ा होता है, दोनों तरव से हैंडल होते है, चलाने के उनको आरा बोलते है वो मर गए थे, दो भाग हो गए थे और स्री किरसन जी ने जीवित कर दिया था हमने इसलिए श्रीकर्शन जी को प्रमात्मा की संग्या में रख लिया कि इन्होंने ऐसी अन होनी की थी लेकिन प्रमात्मा कबीर जी बताया करते थे कि तुम भूल गए हो श्रीकर्शन जी के सगे भांजे अभी मन्नू चक्कर विहू में पर्थम जन्ही मारा गया था और उसको श्रीकर्शन जीवित नहीं कर सके सुब्धरा रो रही थी पांचो पंडों का बुराल था वन्स नस्ट हो रहा था और श्रीकर्शन जी जीवित नहीं कर सके के श्रीकर्सन भी अपनी बेहन के दुख में रो रहा था बांजे के मर्त्यू के दुख में कारण क्या था कि उधर से मौर ध्वज के पूतरतामर ध्वज की आयू सेश थी उसको काटके दुबारा जोड़ देना इन भगवानों की पावर में है लेकिन आयू नहीं बड़ा सकते हैं प्राहरत में प्रिवर्तन नहीं कर सकते हैं प्राहरत में दुख है तो दुख ही रहेगा श्रीकर्सन यानि विश्णू जी नहीं कर सकते हैं जोश्ट और अभिमन्नों की आयू सेश नहीं थी जिस कारण से श्री कर्शन जी यानि विश्णु जी अभिमन्नों को जीवित नहीं कर सके कोईते हैं प्रहर्वत के अंदर जो भी लिखाया है वो मासा घट है ना तिल बढ़ है यानि ना जरा सा कम हो सकता है ना ज्यादा हो सकता है पूर्ण प्रमात्मा के अतिरिक्ट और सच्चा सत्गुरू यानि सत्गुरू यानि नकली सत्गुरू भी गणे होगे तो इसलिए सच्चा सत्गुरू पूर्न संत जिसके पास कभीर परमिश्वर या दस्वेम कभीर जी ही होते हैं या अपने विसेश करपा पातर पर करपा वक्ष देते हैं उसको कुछ सक्ती पावर दे देते हैं वो ही परिवर्तन कर सकते हैं सचा सत्गुरु मेट कर यानि उस प्रहरुद को खतम करके और उपर मार दे मेख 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 मीन उसकी एक्स्टेंशन कर दे जैसे पाप है पाप काट दिया और अपनी मौर मार दी हमने बड़ा आजब कोई छेड़ नहीं सकता इसको हमने इसको खतम कर दिया प्रहरुद को इसके नास कर दिया पाप को कोई इसमें मीन मेख नहीं कोई चुप कोई नहीं बोलेगा यानि फाइनल एथॉर्टी के साइन हो जाते है तो ऐसे कहते हैं मासा घटे ना चल बने जो प्रहरुद के लिखे हुए लेख में और कहचे सचा सद्गुर मेट कर उपर मार दे मेख वो फोर एवर उसको सदा के लिए सुख परदान कर देता है दुख निवार्द कर देता है एक्स्टेंशन कर देता है आयू भी बढ़ा देता है अपने आत्मों यही परमाना आपको दिखाते है कि हमारे सद्गरंथ भी यही बताते है कि परमसंद से मंतर लेकर के साधना करने से वो पूर्ण परमात्मा जीव की आयू भी बढ़ा देता है देखिए गाल यह है डेक वे दिवतिय भाग बासा बासे अन्वाद किया हूँ इसको बासा बासे बोलते है यह कहां से परकासित है परकासित है पर्णिता राकेश रानी परधान कारियाले वेद मंदिर मात्मा वेद विक्सू सिवासरम लेखराम नगरम अबराहिम पूर मुखमेल पूर दिल्ली यह इनका गुर्णास है दान संस्थान नहीं दिल्ली से परकासिता है इसमें रेगवेद के मंदल नमबर दस के मंदल नमबर दस सुक्त नमबर एकसो एकसट और मंतर नमबर दो यधी किसी रोगी की जीवन सक्ती समाप्थ हो यधी वे सीमा से भी परे हो गया है यधी वे मर्चू के सनिक्ट चला गया है तो भी उसे मैं भारी कश्ट परद रोग से के पंजे से मुख्ट कराऊं तथा उसे सो वरस सत वरस माने सो वरस के जीवन है तू बल संपन करूं यधी रोगी की जीवन सक्ती समाप्थ हो रही है और उसका रोग सीमा को पार कर गया है तब भी परमात्मा उसे इस कश्ट पर रोग से मुख्ट कर सत यानि सो वरस का जीवन दे सकता है फिर आगे देखिएगा मंतर नमबर पांच में यह मंतर नमबर पांच है इसका यहां अनुआग है यह रोगी मैं तुझे रोग से मुख्ट करूं परमात्मा कह रहे है और तुझे मैं पाऊं यानि तरह दुख भी दूर करूं और तुझे प्राप्त हों यानि मुख्ट करूं तुझे पुने आह यानि समर्पित हो अब जिसको प्रमात्मा ने रजा बख्ष दी दुख दूर कर दिया कहती तुझे तु समर्पित हो ललो पत्तो मत कर यह नव जीवन प्राप्त प्राणी नो जीवन के धारक यानि पुनर जीवन प्राप्ट तेरी मर्द तु आईउ नहीं थी और मैंने बड़ आदी तुझे सुख दिया तो हे सकल अंग युक्त तेरी चक्सु आदी इंद्रियों और सारी आईउ तुझे दू अब इसका तात्रिय क्या है कुलि आत्मा कहने का कि भगवान ये कह रहा है प्रमातमा का आदेस है कि जोर मेरी सरन में आ गया तो उसका कितना बैंकर रोग हो और उसका जीवन भी सेसना रहा हो आपको और के दिर करें दिखाते हैं तो कहते हैं तो तरह दुख भी दूर करो रोग भी नास करो तरी ओमर भी बढ़ाओं और उसके पस्चाथ तू ये ना सोचना के बसी तरह काम बढ़े गया अपना आत्माओ आप जी तो बच्चे हो इस मारक के दास इस मारक का डॉक्टर है मास्टर है आप जी को बहुत सी आपदाएं आती है परमातमा टाल देता है आप उनको सुभाविक मान लेते हो और आप ये सोचना चाहिए कि या पती आपकी टली है परमातमा कबीर जी की द्यासे आपकी जान जानी थी अब जान जाने के बाद एक्स्टेंशन कर दी परमातमान आपकी सची सर्दा लगन देखकर आपकी आयू बढ़ा जी आप कहते है इस आगे चलके आपकी और भी अंग भंग भी हो सकते हैं यदि तु सच्चे दिल से लगा रहेगा मेरी सर्द मा रहेगा तो और भी तेरे किसी भी अंग में कोई रोग होगा या कोई हानी होनी होगी उस से भी तेरी रक्षा करूआ अब यहां दिखाते हैं आपको एक और संत के दोवारा अन्वाध है रिसी के दोवारा इसने और अच्छे डंग से किया है ये साथ से लेकर दस मंडल जो है ये स्रीपाद दामोदर साथव लेकर ने किया है और ये कहां से परकासित है रेगवेद बास्यम मेरशी दानद सरस्वती संपादक दानद अरपन विश्वे मानो उठ्वान परिश्द पंद्रीकरंड कृत चालिस बटापांच सामुदाई केंद्र पूर्वी कैलास नहीं जल्ली से इसका विच्छपा परकासित हुआ है और मुद्रित कहां से है यह है कंपूर डाटा सर्विशेज नई दल्ली दूर भास इतने इतने यह यहां से चपा है आप इसके दिखाते हैं आपको रेगवेद बास्यम पंदरा सो चौदा सो नौ प्रेश्ट यह एक सो एक सट शुक्त है दसमे मंदल का दसम मंदल दसमा मंदल और यह एक सो एक सट सुक्त हैं इसका मंतर नमबर दो यदि रोगी की अक्सिन आयू हो गई हो यदि वह इस लोग से चला गया है यदि उसकी मर्टू होगी और वो शरीर छोड़ कर चला गया जैसे रामानंद का जीव चला गया था और यदि वह मर्टू के पास गया हुआ है तो भी तो भी उसको मैं मर्टू देवता निर्ती के पास से लोटा ला सकता हूं यम्दुतों से भी चुड़ा के ला सकता हूं और उसको सो वरस के जीवन के लिए बल पर बल करूंगा यह देखिए गए नकलियों ने कैसे गड़ब्ल कर रखी है और यह समाजियों में कुछ एक नहीं यह है रेगवेद मंडल नमबर नौदस और यह कहां से प्रकासित है प्रकासित के सार्वदेश्तिकारिय प्रतिनिदी सभा मेरिशिदान भावन रामिला मैदान नहीं दिल्ली से मुद्रक है प्रिंट्स आफ्षेड प्रिंटर्स पंद्रा सो दस पतो दियावस द्रियागंज नई दिल्ली यह इनके फोन और नमबर है इन्होंने अर्थों का अनर्ष कर डाला यह देखिएगा रिगवेद मंटर नमबर दस शुक्त नमबर 161 प्रिंटर्स नमबर 1186 पे और मंटर नमबर दो इसमें का यदी रोगी नश्ट जीवन सक्ती वाला हो गया है यदी अथवा सीमा से परेच लागा है यदी मर्टू के समीप पहुँच गया है पहुँच गया ही है तो भी उस रोगी को मैं वैद है अचा बेद ये कुछी और दौईयां की किताब है यो बखवास कर दी नो ने पढ़ने वाला ने सोचा बैद बूद के बारे हम लिख दिया होगा दो अन्वाद करता हूंने सही अन्वाद किया इन्होंने डंगाडाना था क्योंकि ये नि मानते कि किसी साधनासे बगती से कोई सुख होता है पापनास नहीं होता दानत की उच्छी सोच के अधार पर ये ऐसा बोल रही है इन्होंने अन्रस कर दिया तम माने उस रोगी को अड़वैद सब्द नहीं है मैं वैद कहा गया मैं बगवान लिखना जीए था कष्ट पद रोग के पंजे से छुड़ा लाता हूं सो सरद वस्तू रितूं तक जीने के लिए इसको बल्युक्त करता हूं यहां इन्होंने यो नास करेका है और अडंगे अडारे के बीच मैं यह दानन जो था यह बठा बठाने के लिए कालन बेज़ जा था सद्गरंथों का नास करने के लिए इनका गल्द अन्वाद करके गल्द परचार करने के लिए और जनता को भर्मित करने के लिए अब इस दास के सामने ये बाधक बने हुए ये नकली रिसी महर रिसी गुरू जो गल्ट ग्यान परचार किया करते थी और धनताओन को महर रिसी मान करूं के परतेक टिपनी पर विश्वास किया करते थी और पुन्यात्मों कबीर प्रमेश्वर जी इस परकार अपनी प्यारी आत्मों को सुख दिया करते थी जैसे अभी आपको सिकंदर लोज्दी का दुख दूर किया उनके सामने रामानंजी की हच्चा कर दी थी सिकंदर लोज्दी राजबाद शाय ने वो जीवित किया उसके बाद भी और बहुत से जासे एक अब वापस आये जब कबीर जी को साथ लेकर चल पड़े खास पर जोड़ के शिकंदर लोज्दी ने सोचा था ये स्वें अल्हा उत्रे हुए हैं और मुसल्मान धर्म यदि अल्हा ना माननेगा क्यों नराकार मानते हैं लाकार मा कभी नहीं आता अपने पैगंबर भेजता है तो पैगंबर तो मौनने लेंगे इनको और इनके उपदेश में इतनी सक्ती है हिंदू और मुसल्मान का आपसी जगड़ा बंध हो जाएगा अब तो सिकंदर लोजी ने कहा पर परदिगार आप मेरे साथ दिल्ली चलो मैं आपकी सिवा करना चाहता हूँ आपने मेरे ओपर बहुत उपकार किया है प्रमातमा ने कहा सिकंदर बात सुन मैं उसी के घर जाता हूँ जो मेरा सिस बन जाता है यदि आप मेरा सिस बनना सुविकार करो तो मैं फिर सोचू सिकंदर लोजी ने कहा जी मैं आपका दास आपके चरनों की धूल आपका दिया हुआ जीवन है मैं आपका स्यस बनता हूँ प्रमात्मा ने फिर टर्म और कंडिशन बताई एक तो हिंदुओं से मुसल्मान नहीं बनाओगा वाई फोर्स अपनी इच्छा से ग्यान समझ कर कोई किसी भी धर्म को सिविकार करे आप उस पर कोई बाधा नहीं करोगे जबरदस्ती नहीं करोगे अगर नहीं करूगा आज के बाद नहीं करूगा पता था उसका कि कल अगर नहीं फिर गलती करूँगा यह पाड़ सादुख फिर मेरे उपर आ जाएगा फिर कहा कि मास नहीं खाएगा शिकंदर लोजी ने कहा जी सब सुईकारी है प्रमात्मा ने कहा कि तू अपने रज्जे में हिंसा बंद करवा दे है अब शिकंद लौजी ने कहा कि परवदिगार आपकी जो आग्या होगी वही होगा लेकिन ये कारिये मेरे बस से बाहर है क्योंकि सभी मुस्लमान लोग मास आहर करते हैं और वो मेरी आग्या का पालन नहीं करेंगे और ये दीमत सक्ती बरतूँगा तो फिर बहुत गल्त हो जाएगा आपका फिर वो भी आदेस आपका नियम हिंसा हो जाएगा तो कबीर जीन कहा ठेक है तो नामास खाएगा और कभी भी नहीं चुएगा तो इस परकार प्रमात्मा को लेकर शिकंदर लोधी दिल्ली की तरफ चलपने हाथी के उपर अपने ही कक्स में मालिक और ठाल यादर के साथ उदर से उनका सेख तकी नाम का एक पीर था जो उनके साथ कासी गया हुआ था तो सिकंदर लोधी ने उस पीर को कबीर परमेश्वर की सारी महिमा बताई उनकी भूरी भूरी परसंसा की के इनके आशिरवाद मातर से मेरा रोग दूर हो गया ऐसे ऐसे मैंने रामा नंजी का सिर काट दिया था गर्दन कतल कर दी थी इन्होंने मेरे सामने जीवित कर दी ये तो अल्हा आई हुए ये तो खुदा उतरे हैं परच्वी पर आप कहते हैं वजीर और फ़कीर ये एक दूसरे की परसंसा सुन नहीं सकते हैं एक दम उसके तो करंट सा लगया और मन में बहुत दुखी हो गया कि राजा तो अब इसकी पर संसा करता दूसरे संत की ये तो इसका अब इसी के गुन गाएगा तेरी महिमा कम हो जाएगी अब कबीर जी को निचा दिखाने के लिए उसने बहुत सी अठकलें लगाई रस्ते में जब वापस आ रहे थे दिल्ली को रस्ते में एक दरीया के ओपर पड़ाओ कर लिया पानी का विश्था देखकर तो सिकंदर लोजी से सेख तकी बोल्या नहीं उनका गुरू जी सिकंदर लोजी समझ गया कि ये कोई इसके मन में दोस आ गया पूछने से पता चला कि वो इस कबीर जी से दुखी है और कहा है कि तू अब कबीर को अपना गुरू मानता है इसको अल्हा कह रहा है मेरी क्या हो सकता है तुझे और चल वहां दिल्ली में बता दूँगा सारे मुसल्मानों को कि राजा काफिर हो गया है हिंदू का गुक्सेस बन गया है ये कर दूँगा अब सिकंदर लोजी डर गया कि इसके सारे मुसल्मान मानते है एक वर कह जिया तो आग लग जाएगी राजी में ये फिर भी पूछा कि राजन क्या तकलीफ है कैसे मुर्जाय है चेरा आपका कोई राजी की बुरी खबर सुन ली शिकंदर लोजी ने का पर वो आपके होते और क्या बुरी खबर हो सकती है दास के उपर लेकिन ये मेरा जो सिदार में गुरू है ये मेरा सिर्मदर्द है अब इसने ऐसे ऐसे कहा है तो प्रमात्मान कबीर जी ने कहा कि ये कैसे परसन होगा ये पूछ गया तो शिकंदर लोजी फिर उसके टेंट में गया और कहा कि ए पीर जी आप क्या चाहते हो शेक्तकी ने कहा कि मैं अपने सामने कोई मुर्दा जिन्दा करता हुआ इसको देखना चाहता हूँ तब मानूँगा ये पैगंबर है ये अल्लह का उतार है मेरे सामने जीवित करें मैं तेरे साथ नहीं था जब से रामानन को जीवित किया और अन्य था मैं नहीं मानूँगा इस बात को आँखों देखों तो मानू कभीर जी से आकर के सिकंदर लोजिन ये सारी कहनी बताई है कभीर जी ने कहा कहो उसको कह दे कि मुर्दा बुला ले मंगा ले कहीं से मुर्दा सिकंदर लोजिन ने कहा जी आप लाओ मुर्दा जीवित कराते है मैं कहां से लाओं मुर्दा कहां से लाओं मुर्दा कभी देखूंगा कभी होगा ऐसी कोई समय आएगा इतनी बातें कर रहे थे सबी टेंट से बाहर आगे थे इतने में क्या हुआ कि एक 10-12 वरस के लड़के की लास यानी सव दरिया में बहता हुआ आ गया कुछ कबीले कुछ समुदाय ऐसे होते हैं जो ने तो जमीन में गफनाते हैं और ने ही अगनी में सभा करते हैं च्यार परकार से दाग दिये जाते हैं अंतिम समस्कार होते हैं एक तो अगनी में एक जमीन में गाड़ देते हैं, एक आकास में एक बहुत बना चलूतरा सा बना देते हैं, 20-30-50 फुट उंचा, उस पर उस सव को डाल देते हैं, पसू पक्सी उसको खा जाते हैं, पक्सी मास को, फिर बचेवी हाडों को उनको, वो कुछ उस दीआदी में परियो कर लेते हैं, या कहीं जल परभा कर देते हैं, और कुछ ऐसे होते हैं, जो जल परभा कर देते हैं सव کो, बहुत अच्छे तरीके से, एक फ्लोटिंग सा बनाते हैं बेडा, जैसे नौका होती है, नौका के तचारों तर ऐसे, दवारे होती ह जैसे लोहे का लकड़ी का बंडल सा बना कै फूस का तरने वाला उसके उपर सव को लिटा देते हैं और फिर सरदा से उसको जल परवा कर देते हैं वो ये सोचते हैं कि इसके मास को पसूप जीवजन तू खाएंगे जल के दूआ देंगे इसको पुन्य होगा इस जैसे से वो बालक जल परवा कर दिया था मर्ट्यू के उपरांद तो इतने में किसी ने बता जिया जी वो आगया मुर्दा वो आगया मुर्दा देखो एक सव आ रहा है तो सभी ने कहा कि वो आगया परमातमा ने कहा कमीर जी ने शेक तकी जी आप पहले ट्राई करो कहीं बाद में फिर यह कहा जो मैं भी कर दियता उसको तो सिकन्दर्लो जी ने कहा ठीक है जी आप भी कोसिस करो आप भी संत है मातमा हो गुरू हो तो उने लगया थू अपने मंतर मंतर करने लगया कुछ नहींगा वो काफी आगे चला गया तब सेक तकी ने कहा ये तो बहाना ढून रहा था ये चाहता था कि मुर्दा चला जाए तेरी वापत चल जाए ये इसके कुछ कर हो ही नहीं सकता मुर्दा जिन्दे होते हैं कभी वो तो कभी कियामत आएगी तब होंगे लाखों और सो बाग अब थोड़े ही होते हैं परमातमा कहने लगे आम इव कियामत लेजा ऐसे आज कर गया प्रफिश्वर कभीर जीन ऐसे वापिस के जैसे मुर्दे को संकेत करें हो कि वापिस आजा उसी से में वो मुर्दा जैसे लहरों में बैता हुआ जा रहा था दरिया में उसके विप्रित अब सट्रीम को चल पड़ा जिदर से लहरे आ रही थी उसी साइड में वापिस आ गया जैसे ये एलेक्ट्रिक या इंजन की नोका चलती है विप्रित दिसा गया वो सभी खड़े थे उनके सामने आकर कि वो सवयों का यो वहां सथिर हो गया और नीचे से जल बहरा है वो खड़ा है वहां पर उसके उपर लेटा है तब परमातमा ने कहा है जीवातुना जहाभी है जहाभी चली गई है तुम वहां से वापे सा कबीर हो आदेश से और परवेश करी साव में शरीर में इतना ही कहा था उसी से में बच्चे का स्रीर है से कपने लगया और बहर आया एकदम उठकर और परमातमा कबीर जी के चर्णों में डंडवत परणाम किया बोलो सत्गूर्दी जै इस परकार परमातमा की लिला को देख करें सेकड़ों की संख्या में सैनेकों ने उपदेश लिया और भी आस पास के लोग इकठे होगे थे वहाँ ये देख रहे थे उन्हों ने उपदेश लिया यानि परमेस्वर की इस तरह की लिलाओं को देख कर और अपने दुखों का निवारण होने के कारण प्रमात्मा कबीर जी के लाखों सिस हो गए थे अपने अत्माओं ये जो महिमा थी कबीर प्रमिश्वर की लीला है ये इन अकली पंडितों गुरुवों रिसी महें रिसी महेंतों ने उपर नहीं आने दी श्री किरसन वगवान की श्री रामजी की लीलाओं का डेडोरा पीट दिया सब जगे रह रहकर उनका जो हना महिमा का गुनगान कर दिया और पूर्ण प्रमात्मा की लीला जो सबी सद्गरंथों से मेल खाती है उसको दबा दिया यही कान रा के हम बगती करते हुए भी अपनी मानो जीवन के लक्षे को पूरा नहीं कर सके यहीं जनमते मरते रहे बूत प्रेत बन गए फेरीनी नकली गुरूओं ने सराद निकलवाने शुरू कर दिये प्रेंड प्रवाने शुरू कर दिये ना जाने कितनी क्रिया और ठोप जी हमारे उपर ज़िए उन क्रियाओं से कुछ लाब हो तो भी कोई दिक्कत को नहीं हम वो करने को त्यार हैं लेकिन उनसे कोई रहत मिल ही नहीं प्रमात्मा इस परकार प्रमात्मा कबीर जी के चोंशट लाख सिस हो गए थे कबीर जी के चोंशट लाख अब प्रमात्मा ने देखा कि ये जितने भी आज सिस मेरे बने हैं इन में मैं जो ग्यान देता हूं इस ग्यान का भी कुछ आधार है या मेरे द्वारा प्राप्स इन सुखों से रोग नश्ट होने से ही मेरे चिपचिपके हुए है या मुझे ये कुछ मैतों भी देते हैं मुझे प्रिचित हुए हैं या नहीं कि I am God अब ये इस बात से प्रिचित हैं कि नहीं कि मैं भगवान हूँ क्योंकि वो प्रमात्मा थे कबीर भगवान और जब तक हम अपने प्रमेश्वर को प्रमेश्वर नहीं मानेंगे तो तब तक हम उसके उनके पास नहीं जा सकते उसमें क्या समझ्चा थी कबीर प्रमेश्वर जी जो ग्यान दिया करते थे परमेश्वर कबीर जी के स्यस जगे जगे जाकर उठा परचार भी करते थे और अपने हुए सुखों का भी वर्नन अन्य के पास करते थे तो दूसरे जो गुरू थे वो चापलोस और चतुर थे वो कहते थे कि हम संस्कर्थ भासा जानते हैं और आप जी के गुरू कबीर जी संस्कर्थ भासा नहीं जानते हैं तो वेदों और गीता और पुराणों के बारे में वो कैसी बोलते हैं वो कैसे कहते हैं विर्मा विश्णु महिस नासुआन है क्या आधार है उनके पास वो जूठ बोल रहे हैं वो भगवान नहीं है वो संत नहीं है वो तो ऐसे उठ पटांग बकवास करने वाले पाखंडी लबाड हैं जूठ बोलते हैं अपने अत्माओं जो प्रमात्मा च्छस्सो साल पहले बताया करते थे और हम विश्वास नहीं कर सके और वो जूठे गुरु प्रामन रिशी महरिशी महंत कहा करते थे कबीर जी जूठ बोलते हैं पुराणों को नहीं जानते हैं दिरिमा भी सणो महिश को नास्वान बतातै हैं उनके मातापिता बताते यह धूठ है आज दो ही पुराणों में प्रमात्मा की बाणी वतन सिद्ध हो रहे हैं देखिएगा श्रीमद देवी भागवत श्रीमद देवी भागवत अर्थात देवी पुराण सचीतर मोटरा ट्राइप केवल हिंदी गीता प्रैस गोरफपुर्ण इसे परकासित है और इसके कौन संपादक है शंपादक है हनुमान परसाद पोदार चिमनलाल गोस्वावी प्रकासित के में मुद्रक गीता प्रैस गोरफपुर गोविन भौनकारियाल है कोलकाता का संस्थान ये इनके फोन और फैक्स नमबर है और ये इनकी इमेल वगेरा की साइट है अब देखिएगा 123 प्रेश्ट के तीशरे सकंदम है तीशरा सकंद 123 प्रेश्ट इस 57 लाइनों में कितने कंसेट कलियर हो जाएंगे बगवान विश्णों अपनी माता दुर्गा की महिमा कर रहे है तुम सुद सरूपा हो ये सारा संसाथ तुमी से उद्वासित हो रहा है मैं बर्मा और संकर हम सभी तुमारी करपा से विद्वान है हमारा तो अविर भाव माने जनम तरो भाव माने मर्टू हुआ करता है हमारा तो जनम और मर्टू होता है हमारा तो अविर भाव अर्थात जनम तरो भाव अर्थात मर्टू हुआ करता है अर्थात हम अविनासी नहीं है विष्णु जी करें हम बर्मा विष्णु और संकर अविनासी नहीं है हमारा तो जनव मर्टी होता केवल तो मही नित हो जगजरनी हो परकर्ति और सनातनी देवी हो बगवान संकर बोले देवी यदी महा भाग विष्णु तुम्ही से परगट हुए है तो उनके बाद उत्पन होने वाले गर्मा भी तुम्हारे ही बाल लख हुए फिर मैं तमोगु निदीला करने वाला संकर कै तुम्हारी संतान नहीं वह अर्थात मुझे भी उत्पन करने वाली तुम हो तुम ही हो। शिवे संपुन संसार की शिष्व्टी करने में तुम बड़ी चतुर हो। इस संसार की शिरिष्टी सकीथि और सहार में तुम्हारे गुन सदा समरत है। उनही तीनों गुणों से उत्पन हम बर्मा विश्णु एन संकर नियमा नुसारकारिये में अतफ़ पर रहते हैं अपने अत्मों परमात्मा ने छस्सों वर्स पहले बता था के बिर्मा विशुनु महिस भी जनम और मर्टू के अंदर है ये नासवान है अविनासी नहीं है इनकी माता दुर्गा है और पिता ज्योती निरंजन काल है लेकिन उस समय इन अग्यानी रिसी महरिसी और गुरू ब्रामनों ने परमेश्वर कबीर जी के ग्यान को ये कह करके जनता के हर्दे में नहीं आने दिया विश्वास नहीं होने दिया के कबीर जी ऐस सिक्सी थे उनको विद्या नहीं है वो संस्क्रत बासा नहीं जानते हैं इसलिए ये वेदों और पराणों और गीता जी को नहीं समझ पाती जूट बोल रहे है अब जैसे कल आपको बता था निरंजन धन तेरा दरबार जातनेक निनाय विचार कहते हैं पाखंडी की पूजा जग में संतने कह लबाड प्रमात्मा उसमें दुख वरे सब्द कहा करते थे ये मुझे तो अग्यानी बता हूँ है लबाड के मुँ मावाए बकवाद कर रहा है कबीर जी को कहा करते है ये तो लबाड है यानि जो मुख में आवववाहि बोल देता है पिर माभी शुनु महिस के बारे में ऐसा ऐसा कहता है ये तो लबाड है इसको ग्यान नहीं अग्यानी है पाखंडी की पूजा जग में संत ने कहें लबाड और अग्यानी को प्रविवेकी और ग्यानी को मूट गवार कबीर जी कहते थे मुझे तो ये मूट गवार कह रहे है आम जनतावी और मारे बगत उसके परमात्मा के अनुए आई भी इस बात को मान लेते थे कहां भी ऐसा तो है कबीर जी ऐस इक्सित है ये वेदों और कीता और पुराणों के बारे में तो गलत ही कह रहे है ये समझ ही नहीं सकते तो कैसे कह रहे है यानि परमात्मा के ससभी ऐसे बोलने लगे तो पौनात्मा परमिस्वर कबीर जी Mal रह रह करी ऐसे बहुत से परमान इसमें चार कंसेप्ट कलियर हो गए एक तो बिर्मा विश्णु महेस नासवान है अविनासी नहीं है दूसरा ये हो गया कि दुर्गा इनकी माता है ये उसके पूतर है कौन बिर्मा विश्णु और संकर जी और तीसरा ये हो गया कि रजगुण बिर्मा है सत्गुण इमानुसार कारिया ही करते हैं, जो इनको ओर्डर दिया जाता है, यानि जो नियमित करके हैं, जिसके प्रहरम संसकार उसी को ये भुगवाते हैं, उसमें परिवर्तन नहीं कर सकते हैं। अब एक समय कासी के अंदर ये कोडी थे कोडी जिसको कुष्ट रोग होता है। उनको पता चला कि ऐसे ऐसे कबीर नाम के संथ हैं और उनके द्वार पर दो जाता है, वो सौश्ट हो जाते हैं। तो वो कोडी पांचार कोडी वहां चले गए, प्रमात्मा से अरज की। प्रमेश्वर ने कहा भी बात सुनो, देखो हम छू मंतर नहीं करते। हम आपको भक्ती बतावांगे तुम साधना करना, बुराई मत करना और पूजाएं छोड़ देना। और फिर तुम स्वस्थ हो जाओगे। तो वो कहने जी जैसे आप कहोगे, ऐसी हम कर लेंगे। तो प्रमेश्वर ने कहा कि तुम कितने हो कोड़ी, यह सारे वहाँ लाइन में बैठका बिक्सा मंगा करते हैं सेकडों की संख्या में। कहने जी हम तो सेकडों की संख्या में। कि उन सब को बला लाओकल है। और सबको संग्या जी है और ना यह बिक्सा मंगोगे पिरणा प्रियों करोगे बिक्सा मंगोगे फिरणा आपूओ तो प्रमात्मां ने कहा नाम लो नुद्वर ने प्रमात्मा और श्ला नाराम होता रहए। कटी सबस्त हो गे उनका नाम निसान भी नहीं रहा कि इनका कोड़ था कभी अब वो भी उन औरान बताया स्वेकुड़ों को बताया और भी गने दुखी आगे ऐसे बहुत से स्टेस्ट बने लेकिन जब ये बात आई अग्यानी लोग ये कहने लगे कि तुम्हारे गुरूजी शिक्सित नहीं है ये वेदों और पुराणों के बारे में नहीं जानते हैं और उदर से वो ये मानते थे कि हमारे लिए तो भगवान हैं हमारे लिए अब तो परमात्मा उतरित हुए हैं हम तो इतना दुख बोग रहे थे हमारे जैसा दुखी परच्वी पर प्राणी नहीं था ऐसे बिखती कुछ दिनों के बाद भी उनमें फिर दोस आगे सत्संग में आना कम कर दिया और प्रमात्मा के क्योंकि जब ये प्राणी सत्संग से दूर रहने लग जाता है वो परमात्मा से दूर करने वाली ही हैं जैसे व्युहाम नाचना गाना, फंड करना, मेंजीर चाना, चलक लगाना, 36 वकवाद करना ये सादु संता और बगतों के काम नहीं है सिंपल ब्या करें, नुड्र करें कि परमात्मा का अपना टाइम सा पास करना है, एक रसम अदा करनी है, बच्चों को साधी करनी है तो साधी तो हम सिंपली करें, तो विब्या तो बच्चों का ही होना है ये वकवाद किस लिए करते हैं, ये फंड किस लिए करते हैं इसको अपने हर्दे से कती उतार जैस ज्यान के आदार से तो इस तरह के हम क्रियाएं ना करें परमातमा से ड्रक के रहें तो ऐसे सट्संग से दूर होने से हमारे अंदर फिर व호ही क्रियाएं वहाई जनता के जो ड्रमे बाजी हैं हमारे अंदर समा जाएंगे तो इसलिए हमने अधिक से अधिक सबसंग में आना चाहिए तो वो कोड़ी थे कभी कभी आ जाते फिर तुमा स्वस्थ होगे साल दो स्वस्थ के अंदर उनको सुख गिने होगे फिर भूलिए भगवान प्रमात्मा कहा करते सुक के मत है पत्थर पड़ो जो नाम हर दे से जावे बलिहारी उसे दुख के जो पल पल नाम रटावे जब तक जीव दुखी होता है उसको नाम मिलता है बड़े चाव से सिमन करता है यह भगवान आपत्ति आगी और कोई आपत्ति भी बीच बीच में हमारे उपर आती रहे दुख आता रहे तो भगवान घणा यादाव है और यदि सुक के सुक हो जाओ हम तुर्ब बूल जाओंगे प्रमात्मा को यह सद्कर मान लेना आपके नाम लेने के उपरान तभी थोड़ा भूत आपके ओपर कोई ठूठा रहती है तो पुन्यात्मा यह गौट गीवन समझना प्रमात्मा की दी हुई समझना अन्यथा कहते हैं सुक होते ही प्रमात्मा से दूर हो जाता है तो प्रमिश्वर कहा करते थे यह मत मांगना यह मांगना कि आग लगे से सुक का जो भगवान से दूर करे इसा सुक हमनाने चाहिए कहते हैं दुख के मत है पत्थर पड़ो जो शिला पड़ो जो नाम हर दे से जा और बलिहारी उस दुख के जो पल पल नाम रिटावे तो प्रमात्मा की किरपा से वह सुखी होगे वो लोग सत्संग भी आना कम होगा कि उच्वश्ट लाख होगे और धीरे धीरे प्रमात्मा की बातों में भी ऐविस्वास होन लाग गया एक बार एक वैस्वास थी और पुश्ट ने प्रमात्मा की वतन सुन लिए एक रात्री में कबीर परमेश्वर जी उस वैस्वास्वास की मकान से थोड़ी सी दूरी पर किसी भगत के यहाँ विचार व्यक्त कर रहे थे सत्संग कर रहे थे रात्री में अब वो वैस्चा अरद रात्री के बाद सनाना जी करके वो बैठी उसने आवाज सुनी परमात्मा की महिमा की वो अपनी खिड़की में आकर बैठी कान लगा के और परमात्मा की चर्चा परमात्मा ने ग्यान सुनाया और बता कि मानुस जन्म का कर्तिव क्या होता है जो ऐसे पाप करते हैं उनको ये दुख होगा ऐसे करते हैं ऐसा दुख होगा जो वैसे अवर्ती करते हैं उनके साथ ऐसा बुरा हाल होगा जो सरापिते हैं ये दुख होगा मास खाते हैं ऐसा होगा बक्ति नहीं करते हैं उनको कितना कश्ट उठाना पड़ीगा और मनुस जीवन पर मातमा ने के लिए कल्यान के लिए ही दिया था मानुस जनन पाया कर जो नहीं रट हरी नावे जैसे कुआ जल्ब ना फिर बनवाया किस का मे तो उस लड़की ने सोचा भी बात तो तेरा तो जीवन बिगड़िया तूने तो आज तक कोई सुब काम किया ही नहीं और अब के होगा लड़की ने सोचा भी सवाधान भी समतों के पास ही होते हैं वो तुरंत नीचे उतरी और प्रमात्मा के चर्णों में पहुंचकर कहा प्रभू क्या मेरे जैसी दुस्टा भी कावी कल्याण हो सकता है प्रमात्मा ने कहा बेटा नौका का सुभाव होता है नोका का सभाव है उसकी विस्टा है उसमें चाहे तो पत्थर रख दो उसको भी पार करेगी और चाहे उसमें घास फूस हलका रखा हो उसको भी पार करेगी तो बेटा इसής व्राम नाम की नोका मैं पडमात्मा की जहाद में एक दो राजमान हो जा अर्थात यो नाम ले और बुराई छोड़ दे बेटी तो कल्यान हो जागा कि सच्मुच माराज मेरा भी कल्यान हो जागा मैं आप क्या दोस्त को मानती हो बेटा क्या करते हो क्या बताओं प्रभू मैं तो बहुत जालिम औरत हूँ मैं वैस्या हूँ प्रमात्मा ने कहा कोई बात ना बेटी अनजानपने में गलतियां सभी से हो जाती है अब भक्ती करन लाग जाती नाम ले और भक्ती कर ठीक है तो उसने प्रमात्मा की भक्ती स्विकार की देश ले लिया तो बुराई त्याग दी लेकिन बदनाम बहुत थी प्रमात्मान ने कहा बेटी ज्यादातर सत्संग सुनने आला नहीं तो फिर भर्मित हो जाएगी इस आधार से वो अधिक सत्संग में आने लगी है और प्रमात्मा के लिक्ट बैठ जाती है प्रमात्मा कहते है के हम अपने दोस्त को दूसरे में देखने लग जाती है अपनी वाणी में कवीर प्रविश्वर जी ने कहा है कुष्टी हो वैसंत बंदगी कीजिए हो वैस्या कैविसवासिचर्णचित दीजिए कि जैसे पहले वो कोडिया करते थे तो आम भक्त उनसे नफरत करते थे जोकर कदूर बेढ़ जाते थे तो परमातमा उनने कहा करते भाई ना वेरा दो किसका हो जा और ये यहां नहीं आएंगे ग्यां नहीं सुनेंगे इनका मन कैसे रुकेगा कोई भी अपराजी है कोई सराब मास तमा को पीता है सत्संग सुनेगा यानि साबन और पानी के संयोग में मेला वस्तर आएगा तो सुच होगा अर उदर से फिर वो लड़की आने लगी बदनाम थी वो दो सुखी हो गे थे पहले दुखी थे वो बकवाद करन लाएगे और आपस में लोका है देख यह वैस्या यहां आती है यह बदनाम औरत बदनाम करेगी संगत को ऐसा करेंगे कहा मू जखाएंगे पर मातमा जाइनगे इन में बकवाद बरगी थोड़ा सुख हो गया तुम बगवाद से जादा जानते हो उसको सिक्षा जाने लग जाते हो क्या होगा हमारी संगत बदनाम हो जाएगी तुम ठेकेदार हो रहे हैं संगत के हम भूल जाते हैं बगवाद को हम अपनी बगवादों को जो हमारे दर पहले जबा थी उसको फिर परियो करने लग जाते हैं से संत दुखी हो जाते हैं तो क्या बताते हैं कुष्टी हो संत बंदगी कीजियो यहां पर कोई किसा दुखी किसी परकार का रोगी विक्ती आ जावा है उसको भी परनाम बोलना सच है बोलना जो नाम ले लिया जिसने और वैसे भी भगत ही यहां आते हैं पर देश ले लेंगे गाई है तो अप देश भी लेंगे ग्यान सुनेंगे और वैस्या कैवेसे वासे चरन चेत जी जीए अगर आप बदनावा उरत भी है वह भगतिक सुनने आती है ग्यान सुनने आती है नाम ले लिया है कहते हैं उसके पर तीवी अपने मन में दोस मत रखना उसको भी आदर से परनाम करना क्योंकि अजिए आप उसे नफरत करते हो आपके अंदर दोस उससे भी जादा है अब इस परकार मालिक ग्यान दिया करते थे लेकिन ये जब परानी सुखी हो जाता है तब ना तो गुरुजी के आदे इसकी तरफ जान देता अपने में फिर ये ज़्यादा इंटेलीजेंसी महसूस करता है और जो इसके लिए खानी कारक होती है तो गुरुजी के वचन पहले दिन भी ऐसे ही थे जिस दिन आपको सुख होने शुरूबार आपको ग्यान नहीं था ग्यान परवेश हुआ अब उन्ही वचनों से आप ग्यानी होकर बकवाद करन लगया फिर से आपका वैक गेर ला गया तो इस परकार अपने अंदर आए हुए दोसों को सत्संग के आदार से ही सुनकर बार बार विवेचन करे तू कहां कमजोरी है उस पर चोट लागनी चाहिए ताकि आपका जीवन सपह लोसके शेश कता स्याम को सुनाएंगे बोलो सत्गुर जे आज सुबह के सत्संग में आप जी को सुनाया था कि जब ये पराणी महा दुखी होता तो परमात्मा की तलास करता है और जब ये सुखी हो जाता है तो ये भगवान को भूलना प्रहरों कर देता है परमात्मा की 64 लाक स्यस हुए थे वो ज्ञान से नहीं बने थे लग लग साड़े 500 वरस पहले सन 1398 से सन 1518 तक परमात्मा 120 वरस कबीर भगवान जी 120 वरस एक मनुष द्रिश लिला करते हुए यहां रहे और इस तत्व ज्ञान का परचार किया करते थे अपनी पुन्यात्माओं को सुखी किया करते थे क्योंकि वो हमारे भगवान हैं हमारे पता है और अपने का दुख अपने को ही होता है इसलिए वो आते हैं हमें कुछ ऐसी क्रिया करा जाते हैं जिससे कुछ जनन हमारे मनुष के बन जाते हैं और मुन उस जिवन में जो सुईधा हैं आपको चाहिए वो भी उसी क्रिया में की हुई साधना से आपको एटोमेटिकली मिल जाते तो उसी उदेश्टे से परमात्मा ने 600 वरस पहले आका 120 वरस तक यही क्रिया की और जो महादुखी पराणी थे उनको आशिरवाद से फिर नाम दे करके भक्ती करवा करके उनको सुखी किया फिर भूलना सुरू कर दिया और सबसे बड़ी वहाँ उस से में जो कमजोरी हमारे साथ रही तीन्नों योगों में और इस कलियोग के पर्थम चरण में हैं क्योंकि हम ऐस सिक्सित थे और अब सिक्सिया प्रमात्मा नहीं ये आपके पास पहुचाई है और ये इसका नाम कलियोग भी प्रभू नहीं रखवाया है नहीं तो सत्यूक त्रेताद्वापर में केवल एक ब्रहमन वरग सिक्सिया ग्रहन करते थे बाकि उनके दोवारा जिये गए मारग दर्शन से अपनी किरियां करते रहे अब हमने देखा कि जो क्रियां हमने करनी चाहिए उसके तास पास भी रहने हमें नहीं नहीं चोड़ा है तो अब हम प्रमात्मा ने ये करपा की कवीर जी ने कि आप जी को सिक्सित किया ताकि आप सद गरंतों में प्रमात्मा को पहचान सके और ऐसा ही अब हो रहा है मुनात्मों जब तक ये आत्मा परमात्मा के इस सचे ग्यान से संभधित नहीं होती है तब तक ये अपनी भूल भूलिया में अपने हिस्दैनिक किरिया में उलज पुलज रहती है और जो भी जो कर्म कर रहा है उसको अच्छा ही मान कर कर रहा होता है चाहिए कसाई बकरे काटता है कोई मास खाता है कोई हुका पीता है कोई स्राब पीता है कोई दुराचार करता है अपनी किरियां को सत मान कर ही करता है ऐसे ही जैसे आज आपने सुबह सुना के एक वैस्या गनिका वो बेहन अपनी क्रिया को उत्तम मान कर ही कर रही थी जब उसको प्रमात्मा की ग्यान की छीट लगी उसी दिन से अपने उस दुस करम से नफरत बन गई गलानी बन गई और प्रमात्मा के चर्णों में कबीर जी के चर्णों में आगर के वो बहन उपदेश लेकर के बगती करने लगी प्रमेश्वर कबीर जी ने कहा कि बेटा आप ज़्यादा सथसंग टेंड करना है क्योंकि ज़्यादा मेला कपड़ा हो उस पे कई बार साबुन लगाने की आवशकता होती है तो यह सथसंग एक धोबी घाट समझो ड्राइक क्लीन की सौप शमझो तो यहां सथसंग में आए भी अपरानी को प्रमात्मा के अमरत वचनोंवानी रूपी जल से अमरत से खंगाला जाता है इसमें धोया जाता है साफ किया जाता है तो वह लड़की अपने दुसकर्मों से भैबीत होकर अजिक से अजिक समय जब भी जहां सथसंग होता वह लड़की तुरद पहुंच जाती है और काल की एक विस्येश विस्ता है जो ज़्यादा ही पिछले जन्मों का कोई अच्छी संसकारी प्रानी होता है उसको दुसकर्मों में अधिक फसाता है पाप में अधिक गरस्त कर देता है जैसे सदना कितनी नेक आत्मा थे और कसाई के घरदनम दे दिया और जब उसके समझमाई तोड़ पाड़ दिया उसने सब कुछ सब बंधन तोड़ दिये और प्रमात्मा की भगती करके मौक सदिकारी हुआ तो लड़की प्रमात्मा जब सच्छन करते थे पान सो चार सो भगत वहां इकठे हो जाते थे वो लड़की भी वहां पहुंच जाती थी अब वो भगत आपस में क्या चर्चा किया करते थे कहते थे कि भी ये लड़की ये वैसा यहां आती है ये बदनाम औरत है संगत को बदनाम करेगी सच्छन को बदनाम करेगी जनता तो वैसी हमारे गुरुदेव के पीछे पड़ी हुई है और ये यहां आती रहेगी तो गुरु जी के उपर उंगली उठेंगी इसको नहीं आना चाहिए ये बहुत गल्थ हो रहा है गुरु जी बदनाम हो जाएंगे आप सुन रहे थे जगतकुरु तत्वदर्शी संत रामपाल जी महराजी के मंगल प्रवचन अधिक जानकारी के लिए विजिट कीजे हमारे वेबसाइट www.jagatgururampalji.org संत रामपाल जी महराजी के शुब आशिवात से पूरे विश्व भर में 500 से भी जादा नाम दिख्षा केंदर हैं पर संत रामपाल जी महराजी द्वारा ओनलाइन निशुल नाम दिख्षा दी जा रही है अपने नस्दी की नाम दिख्षा केंदर का पता करने के लिए संपर्क करें 8222-880541